Good morning. Radioactivity unit fourth के आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे application of radioactivity. Radioactivity के अनुप्रयोग के बारे में। नए पार्टिकल की खोज करने के लिए अलग अलग हम इसके यहाँ पे जस्ट फ्यू एग्जांपल्स पढ़ेंगे, सब जानी हुई बात है आपकी, लेकिन एक बार मैं आपको रिमाइंड कराते हुए चलती हूँ। लास्ट लेक्चर है मेरा ये, इस लेक्चर में हम ये टॉपिक पूरा कर देंगे। डिस्कवरी ऑफ न्यू पार्टिकल्स, नए पार्टिकल्स, मेसोन, फोटोन, इन सभी की डिस्कवरी रेडियो एक्टिविटी के कारण होती है। हमें ये पता ही रेडियो एक्टिव रेस के कारण लगता है। Discovery of new elements and isotope, जैसे हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप है, यह हमें रेडियो एक्टिविटी से पता लगा। ऐसे ही नए नए आइसोटोप जो पीरियोडिक टेबल बनने के बाद जो सारे हमें एलिमेंट्स पता चल रहे हैं वो भी रेडियो एक्टिविटी के कारण ही हमें पता चलते जा रहे हैं। थर्ड हम इसका यूज़ पढ़ते हैं न्यूक्लियर एनर्जी में। न्यूक्लियस से निकलने वाली जो खूब ज़्यादा एनर्जी होती है, अगर हम इसे कंट्रोल वे में यूज़ करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है और भी कई सारे कंस्ट्रक्टिव पर्पज़ के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। न्यूक्लियस से निकलने वाली जो रेडिएशंस होती है, इससे बैक्टीरिया वायरस को मारने के लिए काम में लिया जाता है। इसलिए एंटीबैक्टीरियल खाद्य पदार्थों से फंगल एंटी बैक्टीरिया को हटाने के लिए इन रेज का यूज़ किया जाता है। इसका यूज़ मेडिसिन्स में भी किया जाता है, जैसे कोबाल्ट सिक्सटी से निकलने वाली गामा रेस का यूज़ कैंसर के लिए जो रेडियोथेरेपी की जाती है उसमें काम में आता है। इंडस्ट्री में इसका बहुत यूज़ होता है। थिकनेस ऑफ मेटल शीट, जैसे एल्यूमिनियम आयरन की जो शीट्स होती है वो सेम थिकनेस की होती है। इस सेम थिकनेस को बनाए रखने के लिए जो टेक्निक यूज़ की जाती है उसमें भी रेडियो एक्टिव ट्रेसर्स यूज़ किए जाते हैं और उसी से इसकी थिकनेस को सेम बनाया जाता है। इसी तरीके से जो पॉलीमराइजेशन, जो पॉलीविनाइल क्लोराइड, जो पॉलीथीन्स वगैरह बनाए जाते हैं उसके अंदर भी रेडियो एक्टिव कैटलिस्ट यूज़ किए जाते हैं। ट्रांसफ़र ऑफ लिक्विड जब एक जगह से दूसरी जगह करा जाता है तो जैसे एक ही पाइपलाइन होती है उससे पेट्रोल भी पास किया जाता है, डीजल भी पास किया जाता है, अलग-अलग लिक्विड के लिए अलग-अलग पाइपलाइंस नहीं होती है। तो एक लिक्विड के बाद रेडियो एक्टिव मटेरियल की लेयर डाली जाती है, तो रिसेप्शन पॉइंट पर गीगर मुलर काउंटर से जब रेडिएशन पता लग जाता है, इसका मतलब ये इंडिकेशन होता है कि अब दूसरा लिक्विड पास होगा, पहला लिक्विड जो आ रहा था वो यहाँ ख़त्म हो गया। तो इस सारा यूज़ हमें इंडस्ट्री में होता है। इसका लास्ट यूज़ हम किस में करते हैं, रेडियो कार्बन डेटिंग, यानी आयु निर्धारण में किया जाता है। जीवाश्म का पता लगता है तो हम कहते हैं इतने साल पुराने हैं। पेड़ पौधों की आयु की गणना भी हम रेडियो कार्बन डेटिंग से करते हैं। कैसे करते हैं, कार्बन के दो आइसोटोप होते हैं, कार्बन 14 एंड कार्बन 12। जब तक वो लिविंग है तब तक एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता रहता है और उस, उस, उस मटेरियल में जो लिविंग है, चाहे वो पेड़ पौधा है चाहे वो जीवाश्म है, तो उसमें वही प्रोपोर्शन मिलता है जो कार्बन 14 और 12 का एटमॉस्फेयर में होता है। जब उसकी डेथ हो जाती है तो एटमॉस्फेयर से उसका एक्सचेंज रुक जाता है। तो एक्सचेंज रुक जाने के कारण कार्बन 14 और 12 जो उसमें होता है वो वही रहता है। उसके बाद कार्बन 14 रेडियो एक्टिव कार्बन है तो धीरे धीरे डिके होने लगता है। तो radio active carbon carbon 14 की जो होती है क्वांटिटी कम होती जाती है, तो इनका रेशियो आपस में चेंज होता जाएगा। अगर उस रेशियो से कितना चेंज हुआ और उसकी हाफ लाइफ की बेसिस पर हम उस जीवाश्म की या उस पेड़ की एज का डिटर्मिनेशन कर सकते हैं। radio activity पर बेस्ड हम एक और टेक्निक पढ़ते हैं जिसे हम बोलते हैं ट्रेसर टेक्निक। उस ट्रेसर टेक्निक का उपयोग भी हम कई तरीके से कर सकते हैं। क्या होता है ट्रेसर टेक्निक? कोई भी नॉन रेडियो एक्टिव न्यूक्लियस को हम रेडियो एक्टिव न्यूक्लियस से रिप्लेस कर देते हैं और फिर हम रेडियो एक्टिविटी की एक्टिविटी पढ़ लेते हैं और हम उसकी एक्टिविटी पता लगा लेते हैं। जैसे अलग अलग जगह ये करके हम उस चीज़ को ट्रेस करते हैं, इसलिए इस टेक्निक को हम क्या बोलते हैं, ट्रेसर टेक्निक बोलते हैं। जैसे मेडिसिन के क्षेत्र में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। आयोडीन 131 जो है वो रेडियो आयोडीन है। थायराइड ग्लैंड जो होती है उसकी एक्टिविटी पढ़ने के लिए हम पढ़ते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म एंड हाइपरथायरॉयडिज्म। जब थायराइड कम एक्टिव होता है तो हाइपो और ज़्यादा एक्टिव होता है तो हाइपरथायरॉयडिज्म। तो आयोडीन कम एब्जॉर्ब करेगा तो हाइपो और आयोडीन ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है तो हाइपर। तो आयोडीन हम सिंपल आयोडीन की जगह हम कौन सा आयोडीन दे देते हैं, रेडियो आयोडीन। फिर हम उसकी एक्टिविटी को मेजर कर लेते हैं। अगर उसकी एक्टिविटी ज़्यादा है, रेडियो एक्टिविटी ज़्यादा है तो वह हाइपोथायरॉयडिज्म हो गया और कम है तो हाइपोथायरॉयडिज्म हो गया। सेकंड बात आती है, इसी तरीके से हम आ, सोडियम क्लोराइड को भी हम यूज़ कर सकते हैं। सोडियम क्लोराइड की जगह हम सो, सिंपल सोडियम क्लोराइड की जगह हम रेडियो सोडियम यूज़ करते हैं। सोडियम 24 रेडियो एक्टिव होता है, वो हम इंजेक्शन के थ्रू ब्लड में इंजेक्ट करते हैं, उसकी एक्टिविटी पढ़ते हैं। तो अगर कम सर्कुलेशन हो रहा है, कहीं ट्यूमर पर ब्लड नहीं पहुंच रहा है, तो उसकी एक्टिविटी कम पाई जाएगी, तो उससे हमें पता लग जाएगा कि यहाँ पर ब्लड का सर्कुलेशन रुक रहा है। इसी तरीके से कई जगह हम ये यूज़ करते हैं। रेडियो फॉस्फोरस भी ऑर्थोपेडिक्स में यूज़ किया जाता है। इंडस्ट्री में तो ये टेक्निक यूज़ होती ही है, हम सब पहले पढ़ ही चुके हैं। नेक्स्ट हम इसका यूज़ पढ़ते हैं बायोलॉजी में। बायोलॉजी में हम अलग अलग तरीके से यूज़ पढ़ते हैं। जैसे हम एक पढ़ते हैं कि अगर कार्बन डाइऑक्साइड के 14 कार्बन से सैचुरेटेड वाटर दिया जाता है तो वह लीव्स तक पहुंचता है, यानी वो एब्जॉर्ब कहाँ से हुआ, रूट के थ्रू हुआ। इस तरीके से रूट्स क्या एब्जॉर्ब करता है, लीफ तक कैसे पहुंचता है, ये सारा हम उसमें पढ़ते हैं। एग्रीकल्चर के केस में भी किस टाइम पौधों पर कौन सा हमें आइसोटोप, कौन सा उर्वरक डालना है, ये सब हमें रेडियो ट्रेसर से पता लगता है।
हम इसका यूज़ और पढ़ सकते हैं स्पैरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट्स की सॉल्युबिलिटी पता करने में। जैसे हम पढ़ते हैं बेरियम सल्फेट का सॉल्ट इनसॉल्युबल होता है, लेकिन actually it is not insoluble, it is sparingly soluble. Sparingly soluble मतलब अल्प विलय है, तो इतना अल्प विलय है तो वो हम सिंपल टेक्निक से नहीं पता लगा सकते, तो ट्रेसर टेक्निक से हम पता लगा सकते हैं। लास्ट यूज़ हम इसे केमिस्ट्री में पढ़ते हैं कि रिएक्शन मैकेनिज्म को पता करने में हमें काम में आती है। कैसे रिएक्शन मैकेनिज्म में काम में आती है, देखो हम कहते हैं कि हमारे पास एसिड का एस्ट्रिफिकेशन करते हैं आर ओ एच से, तो अब ये दो जगह से हो सकता है, ये बॉन्ड यहाँ से भी ब्रेक हो सकता है और ये बॉन्ड यहाँ से भी ब्रेक हो सकता है। लेकिन जो वाटर बनता है इसमें, वो अगर हम आर ओ एच में ओ अगर हम रेडियो एक्टिव ऑक्सीजन लेते हैं तो वाटर में आता है, इसका मतलब ये बॉन्ड जो है वो यहाँ से ब्रेक होता है ना कि यहाँ से। तो ये मैकेनिज्म में हमें पता करने में काम में आता है। बच्चों, application of radioactivity, application of tracer techniques, ये सब सिंपल बातें हैं, आप लोग पढ़ चुके हो। अगर ये सब आपको केवल रीडिंग लगानी होती है और ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, छोटा-छोटा एक तो टेक्निक्स लिखने के लिए आती है, हमने सारी टेक्निक डिस्कस कर ली। आज इस लेक्चर के साथ मेरा यूनिट फोर्थ, जिसमें न्यूक्लियस केमिस्ट्री एवं एंड रेडियो केमिस्ट्री था, वो कंप्लीट हो गया। Nuclear chemistry and radio chemistry दोनों पार्ट कंप्लीट हो गई, यूनिट फोर्थ कंप्लीट हो गई। आज हमारे केमिस्ट्री का 80% सिलेबस कवर हो गया है। अब हमारा खाली 20% सिलेबस बाकी रहा है, जिसमें सॉलिड स्टेट और कोलॉइडल स्टेट बाकी है। हम नेक्स्ट लेक्चर में इसको कवर करेंगे। Thank you.